तो आज की वीडियो में बात करेंगे adivasi hair oil के बारे में। आप कहीं भी सोशल मीडिया पे जाते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, कहीं भी, तो आपको सबसे ज्यादा ऐड देखने के लिए मिल रहे होंगे adivasi hair oil. इसी के बारे में बात करेंगे, इस तेल की क्या सच्चाई है, क्या ये सही है, गलत है। तो दोस्तों adivasi hair oil जो है वो कर्नाटका के पास एक गांव है, हिक्की पिक्की कम्युनिटी है, जिसमें पांच से छह लोग और कुछ महिलाएं भी हैं, उनकी एक टीम है और ये उस तेल को बना रहे हैं, इसमें जड़ी बूटी डाल रहे हैं और इसको प्रमोट कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर आप इस तेल को लेने के लिए सोच रहे हैं तो आपके साथ हो सकता है बहुत बड़ा स्कैम, क्योंकि ये बहुत बड़ा स्कैम है। ये लोग क्या कर रहे हैं कि ये तेल बना रहे हैं और साथ में सिंपैथी गेन कर रहे हैं। क्या बोलते हैं कि हमारा डुप्लीकेट तेल मार्केट में मिल रहा है, हमारे साथ बहुत गलत हो रहा है, आप डुप्लीकेट तेल मत खरीदिए। और इंस्टाग्राम और यूट्यूब और फेसबुक सभी जगह इनके ऐड देखने के लिए मिल रहे हैं। अब आप ये बताइए कि ये लोग के साथ अगर स्कैम हो रहा है तो ये अमेजोन फ्लिपकार्ट पर प्रोवाइड क्यों नहीं कराते तेल को? एक नंबर देके रखे रखते हैं, बोलते हैं कि इसके पास कॉल करिए, इस नंबर पे कॉल करिए, हम आपको तेल प्रोवाइड करा देंगे। और साथ में बोलते हैं हम बहुत गरीब हैं, हम मैं पूरी कम्युनिटी को गलत नहीं कह रहा हूं, पांच से छह लोगों की टीम है। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर ये लोग गरीब हैं तो बड़े-बड़े सेलिब्रिटी, बड़े-बड़े यूट्यूबर को अफोर्ड कैसे कर रहे हैं? क्योंकि वो लोग प्रमोशन करने का पैसा लेते हैं, ये लोग प्रमोशन करने का पैसा लेते हैं। तो अगर आप लोग गरीब हैं तो इनको कई कई लाख रुपए प्रमोट करने का पैसा कहां से दे रहे हैं? तो ये लोग आपके साथ एक बड़ा स्कैम कर रहे हैं। स्कैम किस नाम पे कर रहे हैं? गरीब होने के नाम पे कर रहे हैं। और ये बोल रहे हैं कि हमारे तेल की कॉपी मार्केट में मिल रही है, आप हमारा ओरिजिनल तेल खरीदिए। तो देखिए, आप ये तेल ना खरीदें। अगर आपको मान लीजिए आपने तेल खरीदा और वो नकली मिल गया तो आपको फायदा नहीं है, आपका नुकसान हो गया। और अगर ओरिजिनल भी मिल गया तो ओरिजिनल में भी कुछ नहीं है, क्योंकि ये सर्टिफाइड नहीं है। इंग्रेडिएंट इसके अंदर क्या-क्या डाले गए हैं इन्होंने कोई भी बोतल पे मेंशन नहीं कर रखा है। तो जब आपको पता ही नहीं है कि इसके अंदर क्या-क्या जड़ी बूटियां हैं तो आप किसी भी प्रोडक्ट, किसी भी क्रीम, किसी भी तेल को यूज कैसे कर सकते हैं? आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं, आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। तो ऐसा कोई भी प्रोडक्ट हो, चाहे वो adivasi hair oil हो या कोई क्रीम हो, कोई भी चीज हो, आपको यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपका कर्तव्य बनता है कि सबसे पहले प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट चेक कर ले, उसके अंदर कंपोजिशन क्या है, क्या जड़ी बूटी डाली गई है। तो दोस्तों आपके साथ हो रहा है बहुत बड़ा स्कैम। adivasi hair oil जो लोग बना रहे हैं वो दावा करते हैं कि इससे गंजापन दूर होता है, गंजापन दूर हो जाएगा, नए बाल आ जाएंगे, घने बाल हो जाएंगे, कई फीट लंबे बाल हो जाएंगे। तो इस तरह का कोई भी इसमें फॉर्मूला नहीं है, कोई भी सच्चाई नहीं है, ये सिर्फ एक स्कैम है। तो दोस्तों मैंने सोचा कि आपके साथ ये एक्सपीरियंस शेयर कर दूं ताकि आपके साथ स्कैम ना हो। तो आप सतर्क रहें, भविष्य में भी किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने से पहले एक बार चेक कर ले, सोच ले। I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा adivasi hair oil आपको खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए, बाकी आपकी मर्जी। दोस्तों हमारा काम है आपको सही जानकारी देने का, ना कि कुछ व्यूअर्स के लिए आपको गलत जानकारी देने का हम काम करते हैं। तो हमारा कर्तव्य बनता है आपको सही जानकारी दे, सही सलाह दे। I hope कि आप हमारी बात को समझ गए होंगे। चलिए, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो एक सब्सक्राइब कर दीजिए, एक लाइक कर दीजिए, साथ में शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी पता चल जाए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।